कभी हमने सोचा है कि आज देश को सतर साल हो गए हैं आजाद हुए लेकिन आज तक बहुजन समाज का कोई पीम नहीं बना आखे क्यों हमारी टीम ने नजर डाली और कुछ आंकले जुटाए आए देखते हैं क्या है वोई देश को आजाद हुए आज सतर साल से अधिक हो गए हैं लेकिन बहुजन समाज का आज तक कोई पीम प्रिधा मंत्री रूपे नहीं बना आखे क्यों बहुजन मूल निवासियों के बाबा सहाब को तुम माना लेकिन बाबा सहाब की कही बातों को नहीं माना बहुजन मूल निवासियों का अपना कोई एक धर्म नहीं है आप अ चुनाब होने तक आप हिंदू हैं उसके बाद जैसे ही चुनाब जीत जाते हैं आप चमार, भंगी, दोगी, नाई, कुमार, भानू, यादप, रैगर, पासी, पासवान, कोली, तेली, कुर्मी, पटेल, मुसल्मान, जाट, गूजर, शाशक, कुश्वाहा और ना जाने क्या क्या बन जाते हैं, यानि कि 6,743 जातियों में आपको बाट दिया जाता है, फिर आप हिंदू नहीं रहते, आखिर क्यों, बहुजन मुनलिवासियों में एक्ता नहीं है, बहुजन मुनलिवासियों के लिए जिस दिन आप उपरोक तो सभी तीनों बातों पर अमल कर लेंग बहुजन मुनलिवासियों जिस दिन आप उपरोक तो सभी तीनों बातों पर अमल कर लेंगे, यानि कि इसको अपना लेंगे, वो अपना वोट किसी को भी नहीं बेचोगे, तो शाशन भी तुमारा होगा, शाशक भी तुमारा होगा, पीम भी तुमारा होगा, और सीम भी दीन भी तमारा होगा यानि कि सबकुस तमारा होगा और बहुजन मूल निवासियों की सरकार होने से मिलेगा आपको शिक्षा, अपनापन, समानता, बराबरे के हिस्सेदारी। अगर आप इस वीडियो से सहमत हैं तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्याद से ज़्यादा शेयर कीजिए, उसका एक बहुत बड़ा कारण है कि बहुजन समाज के लोगों में अपनापन एकता आ सके, ऐसे ही बहुत सा सारे सब्जेक्टों को, बहुत सारे वीडियो को हम लोग लेकर आने वाले हैं, इसलिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, ताकि लेटेस्ट इंफॉर्मेशन और बलाइट लेटेस्ट सभी बहुजन समाज के खबरों पे नजर बनाए रखने के लिए, तक तक देविम नमोग दाहिं